hello friends welcome back to my art gallery जैसे जैसे चलमास्ट में आर गया हैं सभीके घर में तयारी है शुरू हो गई है मैं भी यहां तयारी कर रहे हूं यहां मैं बना रहे हैं कॉआन जी का एक चौकी बना रहे हैं का थी की तो यह बहुत गाड़ी हो जाएगी और हातों में भी चिपकना शुरू हो जाएगी. तो हम यह से अच्छे ज़ा सिफिक मॉश्चर देना है ताकि जो भी ड्राइब ऑढ़िर जो भी है वह अच्छे से चिपक जाए, इस तरीके से, तो अब इस में हाथों का इस्तमाल करेंगे क्योंकि हाथों से बहुत अच्छे से होगा आप चाहें तो ग्लब्स भी यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से हमें पानी का इस्तमाल नहीं करना है तो वैसे ही बनाते बनाते आपकी सारी वॉल्पूर्ट के चिपत जाएगी इसको हाथों में लेकर थोड़ा जैसे हम आ होता चला जाएगा अगर आपको लगता है कि बहुत टाइट है या मतलब थोड़ा सा भी हाड हो रहा है पट रहा है तो हल्कसा पानी ले सकते हैं इससे जादा पानी यूज़ नहीं करना है वर्ना ये बहुत ही जादा गीली हो जाएगे और हातों में भी चिपकी इसे आप अपना आठ कंप्ली नहीं कर पाऊगे तो ये देखिए दो त्यार हो चुका है कि आपको ये दू तयार होने के बाद एक गीले कपड़े में कॉटन का कोई भी कपड़ा हो आप उस कपड़े में इसको रख सकते हैं और ये डेल से दो गंटा अराम से चलेगा तो अब हमने सबसे पहले पेंट करना शुरू करेंगे हम वाइट एक बेज देंगे इसको ताकि जो भी हम इसके उपर कलर सप्राइब करते हैं उसका जो एक्चुल कलर है वही शो हो वही निखर कर आए तो यहां पर मेरा पेंट सूप चुका है तो अब यहां पर एक बॉर्डर तयार कर यहां पर मैंने चार सेंटीमेटर के बॉर्डर तयार करा है आप चाहे तो पांस सेंटीमेटर छे या फिर से कम भी ले सकते हैं और जो चाहे वह डिजाइन अपना इस पर मार्ग कर सकते हैं हुआ हुआ है आप चाहे तो यहां आप चाहे तो क्ले भी उसकर सकते हैं क्ले की तरह ही हमें इस डो को भी यूज़ करना है और डो बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है बहुत इस तरीका है देखिए अच्छे से रूल भी हो रहा है यहां मैंने कुछ जिग जग करके अपना डिजाइन कम टीट के हैं आप चाहे तो फ्लावर्स यह कोई भी लीज बना सकते हैं यहां मैंने डिजाइन बहुत ही सिंपल रखा है झाल प्लावर्स यहां मैंने ख़िए झाल और तो रखा तो लुब्स है यहां मैंने कर दो यहां मैंने आप चाहे प्लावर्स ए मैंने चारों तरफ एक अपना डेजाइन बना लिया है और है यहां पर मैं एक बार्टर करेट कर रहे हूं अंदर की तरफ आप चाहें तो बाहर की तरफ भी कर सकते हैं मैंने बाहर की तरफ नहीं किया तरफ चाहें तो बाहर की तरफ पर बना रही हूं तो देखिए नहीं चाहते दरफ एक बाड़न टेट कर लिए है तो अब हम इस पर करेंगे पर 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 बाइब ब्लाक तरफ लिया लेकिन अभी हम जब तक यह हमारा क्ले सूफ रहा है तब हम इनके पाई बना लेते हैं यानि की चौकी के जो नीचे पाई होते हैं उनको बनाते हैं तो यहां मैं अपने कलर्स की बॉटल ही यूज़ कर रही हूं जो खाली हो गई थी तो इस तरीके से क्ले लेना है हलका सा पा और अच्छे से एक लेयर बना करके यानि की हाथों से ही देखते हैं आपको इस पर ग्लू अगरा लगाने की जबत नहीं है यह वाल पुट्टी अपने आप ही ऐसे चिपक जाएगी और हम इस तरीके से इसको रूल करेंगे तो धीरे-धीरे वाल पुट्टी उस पर सेट हो जाएगी अब चाहें तो सिफ एक अपने उगली से ही पानी ले सकते हैं अगर वाल पुट्टी आपको ड्राय लग रही है तो यहाँ पर मैंने पानी का ही यूज किया है इसको थोड़ा ओर स्मूथ करने के लिए हल्का सा पानी लिया है मैंने जादा पानी नहीं लेना है वर्ना यह जग तो यह चारो मैंने कम्टीट कर लिया है और यह ड्राय भी हो गए है तो अब हम अपना चौकी लेंगे यह भी ड्राय हो गई अच्छ से तो मैंने इसी बैक कर लिया था और अब हम इन पायो को जॉइंट करेंगे थोड़ा सा वाल पुट्टी टो लेना है अब ग्लू लगाकर इस परेकिस को पेस्ट करना है पहले लकडी पर ग्लू लगाएंगे फिर वाल पुट्टी और उसके बाद फिर से हम ग्लू लगाके इसको चिपता देंगे यह बहुत ही स्ट्रॉंग बेस बन जाएगा आपका और ऐसे ही मैं यह चारो तरफ पर लोगे अब हमने चारो तरफ पाई जोड लिये हैं और लीचे कुछ मतलब मग पगेर रखकर मैंने उसको थोड़ा उचाई पा रखा है ताकि जो हमारे पाई है वच्छे से जॉइंट रहें और अब मैं यहां पर बारी आ गई है कलरेंगी तो यहां मैंने कैमल का औरेंज कलर लिया ह पॉपने क्लर बारी है प्लाय के अप चाहें तो ब्लेक कलर क्लर को से कर सकते हैं आप अपना मन्चा उइन बाल गास अटे केहाữa साइब सा बाल अगाओ टो कि खाड़ पोड़िस happened in का सुनम आ बाल तो फ्रेंड्स यहां पर हमारा मिरूर वर्क कम्टीट हो गया है मैं अभी यहां पर एक्रेलिक कलर ही ले रही हूँ फैविक क्रिल का एक्रेलिक गोल्डन कलर लिया है और स्पॉंच से मैंने इसको मतलब थोड़ा सा हाइलाइट कर लिया है अपने आर्ट को जो भी हमने अपनी क्ले से बनाया था मैं ही चारो तरफ कर लूँगे अच्छे से तो फ्रेंस अभी हो चुका है कम्टीट और मैंने यहां सेंटर में पहले से ग्लू लगा लिया था ताकि आपको वाइट शो हो जाए और मैंने इन पर बिरर्र भी अप्लाए करती हैं आप चाहें तो और जादा मिरर से भी डेकोरेट कर सबके हैं तो यहां मैंने बॉर्डर क्रियेट करने के लिए यानि की शीशों के आसपास बॉर्डर बनाने के लिए या फैविक्रिल के 3D आउटलाइनर यूज किये हैं तो देखिए आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी डिजाइनर जो आपके मन में हैं जो आपको अच्छा लगता हो वह क्रियेट कर सकते हैं तो यहां मैंने चौकी की पायों को भी पेंट कर लिया है ब्लैक कलर से आप चाहें तो इसे स्केप कर सकते हैं या फिर लेस से कवर कर सकते हैं अभी चौकी के जो किनारे थे इन पर मेरे को एक लेस यूज करना था तकि थोड़ा और शाइन आ जाए मेरे गर में सिल्वर कलर की सिंपल लेस अवेलेबल थी तो मैंने यही यूज करी आप चाहें तो कोई और भी लेस लगा सकते हैं तो यह ग्लूगन की हेल्प से मैंने चारों तरफ इस लेस को लगा लिया है अब देख सकते हैं तो यह हो चुकी है हमारी चौकी कम्प्लीट अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना न भूले और शेयर अपने फैमिली फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए और ऐसे ही मैं आपके लिए और भी आर्ट लेकर आती रहूंगी तो यह जन्मास्ट में की तैयारी हमारी चल रही है और भी